हेलो फ्रेंड्स, एजू रॉकेट चैनल पर आप सभी का स्वागत है। तो हम आपके लिए आज MATHS की आंसर की लाए हैं IGNOU B.Ed entrance exam which was held on eleventh of April 2021। तो पूरा सॉल्यूशन है आपका इसमें। मैंने इसी पेपर पर ही सारे क्वेश्चन सॉल्व कर दिए। अब मैं आपको साथ-साथ ही सब बताती रहूँगी। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले देखिए question number 101, sum of odd numbers between 0 and 50 625। How? तो इसको हमने एपी सीरीज़ से किया है। फ्रेंड्स, मैंने यहाँ सीरीज़ बना ली है, देखिए 1 प्लस 3 प्लस से लेकर 49 जो लास्ट हमारा ऑड नंबर है वहाँ तक, जिसमें ए आपका 1 और डी आपका यानी डिफरेंस आपका 2 आएगा। और एन टोटल नंबर ऑफ ये जो भी हैं नंबर्स वो 25 हैं, तो वो एन में रख दी दिए। अब एन 25, ए 1, डी 2 सबकी वैल्यू पुट कर दी है यहाँ पर, जिससे आपका आंसर 625 आएगा। अब चलते हैं सेकंड क्वेश्चन पर। तो देखिए 102 में क्या है, 10 ऑब्जर्वेशन को असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज किया गया है और मीडियन आपका दिया हुआ 63, तो आपको एक्स की वैल्यू निकालनी है। How to find it friends, तो आप एक काम कीजिए, सबको ऐड कीजिए, अपॉन में 10 कीजिए क्योंकि 10 है, और इक्वल टू करिए 63। आप ऐड करेंगे तो आपका आएगा 488, जिसमें x plus x plus 2 भी होगा, इक्वल टू 10 उधर जाकर वो मल्टीप्लाई हो जाएगा तो हो जाएगा 630। ठीक है, तो 630। अब यहाँ पे देखिए इस 2 को हम 488 में ऐड करेंगे तो आंसर आएगा 490। 630 में से 490 माइनस हो गए तो आंसर आएगा 140। अब डिवाइड बाय ये 2x है, इससे करना पड़ेगा, तो 2 इधर आ गया, x की वैल्यू वहीं, तो 140 डिवाइड बाय 2 70, जो इसमें से कहीं भी गिवन नहीं है, तो इसका मतलब इसका आंसर नन ऑफ देम था। इसका आई थिंक आपको एक ग्रेस मार्क्स ज़रूर मिलेगा। Now 103, 75th percentile coincide with, friend ये याद करने वाला था, थर्ड क्वार्टाइल होगा या फिर इसको अपर क्वार्टाइल भी बोलते हैं। 104, mean median and mode coincide in normal probability curve, ये इसका आंसर आएगा। नेक्स्ट है 105, तो 105 में देखिए आपको The value of secant A one minus secant A one minus sine A into secant A plus tan A. तो फ्रेंड्स सीकेंट को वन बाई कोस कर दीजिए, साइन को साइन रहने दीजिए, सीकेंट को वन बाई कोस और टेन को साइन बाई कोस। उसके बाद पूरी इक्वेशन सॉल्व कर दीजिए, आपका आंसर वन आएगा। अगर आपको कोई दिक्कत है तो आप मुझे कमेंट में लिखिए, मैं इसको भी प्रॉपर सॉल्व करके आपको वहीं दिखा दूँगी, आप सॉल्व करिए। नेक्स्ट है 106, the angle of elevation of the top of a building from the foot of the tower is 30 degree and the angle of elevation of the top of the tower from the foot of the building is 60. The tower is 50 meter high and the height of building is. Friends ये मैंने इसका डायग्राम बनाया है। सबसे पहले आप ये वाली ट्रायंगल लीजिए जिसमें आपको एंगल 60 डिग्री दे रखा है, P by B equal to tangent 60 degree कर देंगे तो टेंजेंट 60 की वैल्यू होती है रूट थ्री, यहाँ से आपकी बेस की वैल्यू निकल जाएगी और यही बेस आप इसमें पुट कर दीजिए। यहाँ तक आपको टावर की हाइट लेनी है 50 और इसको आप एक्स मान सकते हैं, तो 50 प्लस एक्स करके आप पूरा 50 बाय एक्स, मतलब यहाँ पे भी आप P, P by B is equal to tangent 30 यानी one by root three value रख देंगे और फिर ये भी सॉल्व कीजिए, आपका आंसर डेफिनेटली नहीं, तब आंसर नहीं आएगा। उसके बाद इसने पूछी आपसे हाइट ऑफ बिल्डिंग, तो इतनी तो आपकी 50 थी, आपको इसमें एक्स और ऐड करना पड़ेगा जो भी आपकी वैल्यू आएगी, तो इन दोनों को ऐड करके जो भी आएगा वो आपका आंसर आएगा फिफ्टी बाय थ्री, जिसको इन्होंने sixteen is to two by three metre करके लिख रखा है। तो फ्रेंड्स आप ये ट्राई कीजिए, इसका आंसर यही आएगा। नेक्स्ट 107, एक ट्राइंगल है ए बी सी जिसमें A B six root three है, ए सी ट्वेल्व है, बी सी सिक्स सेंटीमीटर, तो एंगल भी बताना है। तो फ्रेंड्स हम इसको पाइथागोरस थ्योरम से करेंगे। आप सबको पता है उसने एंगल बी पूछा है, तो मैंने एंगल को ही बी को ही 90 डिग्री कर, मतलब एक हाई पाइथागोरस थ्योरम की हेल्प से हमने कर दिया। तो उसका फॉर्मूला क्या होता है, हाइपोटेन्यूज का square is equal to perpendicular square perpendicular square plus base square. तो यहाँ हम वैल्यू पुट करेंगे, आप देखिएगा कि दोनों का ही आंसर 144 आएगा, तो इसका मतलब इक्वल है, इसका मतलब राइट हैंड साइड 90 डिग्री आना चाहिए बी एंगल, तो इसका आंसर भी 90 डिग्री आएगा।
तो अगला देखिए 108 eight man can dig a pit into twenty days. ये आपने मैन डेज आवर वाला क्वेश्चन किया होगा, तो देखिए मैंने भी उसको उसी तरीके से किया। Eight man can dig a pit in twenty days, तो eight man into twenty days. अगर एक man work half as much more as a boy, मतलब अगर एक बॉय एक काम कर रहा है तो मैन वो डेढ़ काम कर रहा है, one into one by two. तो फ्रेंड्स मैन की कितनी आई? थ्री बाई टू, जिसमें से हमने मैन की एफिशिएंसी थ्री कर दी और बॉय की टू कर दी। अब यहाँ पे इसने आगे कहा है four man and nine boys will dig a similar pit in how many days. Four man plus nine boys into days, हमें ये फाइंड आउट करना है। तो मैन की एफिशिएंसी मैंने यहाँ रख दी एट इज टू मैन मतलब ट्वेंटी फोर और इंटू ट्वेंटी, ये ट्वेंटी फोर इंटू ट्वेंटी ऊपर दे रखा है आपको। Four man plus nine boys, ये वाली line. Four man, man three है तो four into three twelve plus nine boys and boys की एफिशिएंसी टू है तो नाइन इंटू टू एटीन, तो ट्वेल्व प्लस एटीन आपका थर्टी आ जाएगा। आप twenty four into twenty by thirty कीजिए तो आपका ये सिक्सटीन डेज आ जाएगा। फ्रेंड्स कोई भी प्रॉब्लम हो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैंने अपनी तरफ से अच्छी तरह सॉल्व करके यहाँ दिखाया, फिर भी कोई दिक्कत हो तो आप प्लीज़ मुझे कमेंट कीजिए, मैं आपको दोबारा से भी समझा दूँगी। Now next one zero nine, twelve copies of a books were sold for rupees eighteen hundred, thereby gaining the cost of price of three copies, the cost price of copy. ये जो फ्रेंड ये वर्ड है ना गेनिंग, इसी का मतलब समझिए। गेन कब होगा? जब प्रॉफिट होगा। प्रॉफिट कब होगा? जब selling price minus cost price होगा। सेलिंग प्राइस क्या है कॉपियों का? एटीन हंड्रेड माइनस कॉस्ट प्राइस क्या है? ट्वेल्व कॉपीज़, तो कॉपीज़ एक्स रख दी, हमें नहीं पता ना क्योंकि उसकी वैल्यू कितनी है, ट्वेल्व एक्स कर दिया। अब प्रॉफिट हो रहा है, प्रॉफिट कितना? थ्री कॉपीज़ का, तो थ्री एक्स। ये इक्वेशन सॉल्व कर ली, आपका वन ट्वेंटी आंसर आ जाएगा। नाउ लास्ट इस पेज का वन टेन, एक वुडन बॉक्स है जिसका साइज़ ये दे रखा है, पैकेट्स हैं जिसका साइज़ ये दे रखा है, तो बताने हैं कितने एक बॉक्स में आ सकते हैं। तो friends box divide by size of a packet, solve कीजिए, आंसर टू हंड्रेड आएगा। आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं फ्रेंड्स, मैंने हर क्वेश्चन को यहीं सॉल्व करके दिखा रखा है। बढ़ते हैं आगे वन इलेवन पर। The approximate value of this, इसको आप सिंपल ट्रेडिशनल वे से भी सॉल्व करेंगे तब भी ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। आप जो भी कैलकुलेशन दे रखी है उसी वे से करिए, आपका ज़ीरो पॉइंट टू ज़ीरो ईजीली आ जाएगा। नेक्स्ट है two trains 126 metre plus and 114 metre long, मतलब ठीक है, आगे बढ़िए। रनिंग इन अपोजिट डायरेक्शन, दोनों अलग अलग जा रहे हैं, एक की स्पीड इतनी है, एक की स्पीड इतनी है, तो मोमेंट बताइए कब वो क्रॉस करेंगे एक दूसरे को। Most easiest question, I think गलत, मोस्ट ईजी क्वेश्चन है ये। आप देखिए 126 प्लस 114, ये तो आपका डिस्टेंस आएगा। क्यों? क्योंकि दोनों अलग अलग डायरेक्शन में जा रही हैं, तो वो भी इधर, वो भी इधर दूसरी तरफ, तो दोनों को ऐड कीजिए, आपका डिस्टेंस आएगा। आपकी स्पीड भी दोनों को ऐड कीजिए, 72 आपकी स्पीड आएगी और 240 आपका डिस्टेंस आएगा। आप फॉर्मूला लगा दीजिए, distance is equal to speed into time. Distance आपको दे रखा है, सॉरी 240 आएगा, और स्पीड इंटू टाइम, टाइम हमें फाइंड आउट करना है। स्पीड देखिए फ्रेंड्स, ये किलोमीटर पर आवर में है, ये मीटर में है, तो इसको किलोमीटर पर आवर में बदलने के लिए 72 को हम करेंगे फाइव बाई एटीन से मल्टीप्लाई, तब जाकर हमारी स्पीड आएगी और इंटू टाइम। अब हम डिस्टेंस अपॉन स्पीड कर सकते हैं, जहाँ से हमारा टाइम 12 सेकेंड आ जाएगा। Next question 113, a student pass in first division by securing 440 marks but miss the distinction marks of 75% by 10 marks. तो इसका मतलब अगर हम इस 440 में 10 मार्क्स और ऐड कर देते तो 75 की वैल्यू आ जाती और हम मैक्सिमम मार्क्स बता सकते हैं। तो 440 प्लस 10, 450, 450 डिवाइड बाय 75, तो आपको 100 का बताना है, आपका 600 आंसर आएगा। ये देखिए यहाँ पे सॉल्व भी किया हुआ है। Friend next, a sum of money amounts to rupees 1800 in 2 years, मतलब कोई प्रिंसिपल था जिस पे 2 साल में 1800 हो रहे हैं अमाउंट और पच्चीस सौ बानवे, two five nine two in 4 years at a compound interest rate of, हमें रेट बताना है। तो देखिए फ्रेंड्स, ये मैंने ऊपर सॉल्व कर रखा है, इसको ध्यान से देखिएगा। कोई प्रिंसिपल था एक्स, 2 साल में वो 1800 हो रहा है, उसके 2 साल बाद और वो पच्चीस सौ बानवे हो रहा है। तो हमने क्या किया, दोनों को एक रेशियो ले लिया। ये ऐसे करने का एक तरीका होता है, आपने 2 साल का रेशियो ले लिया, 1800 2 साल में हुआ था और उसके 2 साल बाद पच्चीस सौ बानवे, तो मैंने 2 साल का मिनिमम रेशियो ले लिया 1800 और पच्चीस सौ बानवे, कट किया 900 और बारह सौ छियानवे आया। आप कभी भी ऐसी टाइप के सिचुएशन आए तो ये देखिए आप इस, ये स्क्वायर किसका बनता है, क्योंकि 2 साल का मिनिमम गैप है तो स्क्वायर, अगर 3 साल का होता तो आपको क्यूब रूट बनाना होता। आप स्क्वायर रूट देखिए किसका है, तो ये बनता है 30 का और ये बनता है 36 का। तो रेशियो हमारे पास आ गया 30 और 36। अब इनका जो डिफरेंस है वो हमारा इंटरेस्ट है। फॉर्मूला होता है interest upon principal into 100। Interest 60, principal पहले वाला ऑब्वियस है, ये अमाउंट है, interest upon principal into 100, तो यहाँ से आपका रेट आ जाएगा 20%।
ये देखिए वन फोर्टीन का आंसर है ट्वेंटी परसेंट। नेक्स्ट करते हैं H C F and L C M of two number are given, one of the number given, तो find out the other number. Friends ये
बहुत इजी क्वेश्चन है। इस टाइप के क्वेश्चन को करने के लिए आपको बस एक फॉर्मूला पुट करना है, L H C F into L C M is equal to first number into second number. तीन चीज़ें आपको गिवन है तो fourth one you can find out. So option number one is right. Now next one sixteen, a man salary was decreased by thirty percent and then increased by thirty percent, the net change. तो फ्रेंड थर्टी परसेंट कितना होगा, थ्री बाई टेन। डिक्रीज हो रहा है तो दस में से तीन माइनस किए, दस से कितनी हो गई, सेवन। अगले साल इंक्रीज हो रहा है तो दस से कितनी हो गई, थर्टीन, टेन टू थर्टीन। दोनों को मल्टीप्लाई कीजिए, ten into ten hundred, seven into thirteen, thirteen seven ninety one. तो कम कितनी हुई, नाइन परसेंट। हमें ये तो पता कल चल गया कि भाई कम हो रहा है, नाइन कम हुआ है, परसेंटेज निकालना तो nine upon hundred into hundred आपका नाइन परसेंट ही आएगा, क्योंकि हंड्रेड से नाइन्टी वन हुई है इसलिए हमें पता चल गया कि वो डिक्रीमेंट में है। One seventeen, average salary of male employee is this, female is this, mean salary is this, percentage बताओ फीमेल की। तो पहले तो आप मतलब एक्स और वाई की फॉर्म में रखें, ट्रेडिशनल मेथड से कीजिए। एम्प्लॉई फिफ्टी टू हंड्रेड है और फीमेल की मेल एम्प्लॉय फिफ्टी टू हंड्रेड है, फीमेल फोर्टी टू हंड्रेड है, एवरेज आपको फाइव थाउजेंड दे रखी, परसेंटेज बताइए। मैंने मेल एक्स रख लिया, फीमेल वाई रख लिया, तो दोनों को ऐड कर अपॉन में total X plus Y is equal to five thousand. अब एक्स प्लस वाई उधर जाएगा, मल्टीप्लाई होगा, देखिए मल्टीप्लाई होगा, यहाँ से X by Y is equal to four by one आ जाएगा। इसका मतलब टोटल एम्प्लॉय फाइव है मेल और फीमेल को मिलाकर, तो फीमेल कितनी है one, one upon five into hundred कितना आएगा ट्वेंटी परसेंट, तो आंसर ट्वेंटी परसेंट आएगा। नेक्स्ट देखिए, how much would I get if the sum of this is to be divided by in this, और ए और बी का रेशियो दे रखा है, बी और सी का ऐसे। तो फ्रेंड्स इस टाइप के क्वेश्चन को करने के लिए आप ध्यान से देखिए, ए बी आपको फोर फाइव दे रखा है, आप ऊपर ए बी सी तीनों लिखिए, ए बी आपको फोर फाइव दे रखा है, बी सी आपको सिक्स सेवन दे रखा है, तो जो भी यहाँ है उसी को यहाँ लिख दीजिए, जो भी यहाँ है उसी को यहाँ लिख दीजिए। तो आप मल्टीप्लाई कीजिए, फोर सिक्स ज़ा ट्वेंटी फोर, फाइव सिक्स ज़ा थर्टी, फाइव सेवन ज़ा थर्टी फाइव। टोटल कीजिए क्योंकि टोटल आपको गिवन है एट नाइन्टी, इसका टोटल आएगा एटी नाइन, तो eight ninety upon eighty nine जिसका फाइंड आउट करना है मल्टीप्लाई कर दीजिए उसको। यहाँ ए का पूछा है तो ट्वेंटी फोर, आंसर आ जाएगा two forty. You can see this also two forty.
लास्ट सेकेंड क्वेश्चन है, a father's age is five times the age of his daughter, it was nine times five years ago, तो how old is the father now. तो फ्रेंड ये लास्ट के दोनों क्वेश्चन आप ऑप्शन से ट्राई कीजिए, बहुत इजी होगा। पाँच गुना है अपने डॉटर से, मैं सीधा आपको ऑप्शन जो है वही बताती हूँ। देखिए अगर ये दस है बेटी तो पिता पचास है, ठीक है। नौ साल पहले क्या था, सॉरी पाँच साल पहले क्या था, नाइन टाइम्स, पाँच साल पहले ही पाँच, पाँच साल पहले पैंतालीस, तो क्या ये नाइन गुना है, नाइन टाइम्स है, ऑब्वियस है, तो इसका मतलब सेकेंड ऑप्शन है। लास्ट वन ट्वेंटी है, a two digit number is less than thirty, these all are less than thirty, तो मतलब चार ऑप्शन हो सकते हैं। Sum of its digit is seven, six और वन सेवन, ये भी हो सकता है, ये तो पहले ही चला गया, ये भी हो सकता है, ये भी चला गया। मल्टीप्लिकेशन प्रोडक्ट इज टेन, क्या इसका multiply six one six two five ten, तो यही आंसर है। तो फ्रेंड्स आज मैंने आपको ये बीस के बीस क्वेश्चन करके दिखाए हैं। अगर आपको किसी भी क्वेश्चन में कोई भी प्रॉब्लम लगे, you can ask me, you can comment me, और इसके बाद आप कौन सी वीडियो चाहते हैं तो प्लीज़ आप मुझे वो कमेंट में ज़रूर बताइए। थैंक यू फ्रेंड्स। अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक का बटन ज़रूर दबाएं, और, और आपको वीडियोस जो भी इस चैनल की अपडेट्स चाहिए हों उसके लिए please subscribe to my channel friends. Thank you, bye bye, take care, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।